रणनीतिकार बनाता है। रैलियों के बाद अब बारी थी अमित शाह के साथ हमारे साक्षात्कार की।
नमस्कार, मैं हूँ amish devgan. आज सुबह से हम पूरा दिन बिता रहे हैं गृह मंत्री अमित शाह के साथ। हम उनके साथ उनके कई कार्यक्रमों में गए। अमित शाह जी, सुबह से आज हम पूरा दिन आपके साथ बिता रहे हैं। मेरा आपसे सबसे महत्वपूर्ण सवाल यही है शुरुआत में कि बंगाल में भी चुनाव है, तमिलनाडु में भी चुनाव है, असम, पौंडीचेरी सब राज्यों में चुनाव है, लेकिन बंगाल भारतीय जनता पार्टी के लिए इतना अहम क्यों है?
ऐसा नहीं है, सब राज्य हमारे लिए अहम है। बंगाल में चूंकि सीटों की संख्या ज्यादा है तो यहाँ पर ज्यादा लोग आना पड़ता है।
क्योंकि लगातार हम देख रहे हैं कि आप भी प्रचार बंगाल में कर रहे हैं, आप बाकी राज्यों में भी जा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि बंगाल के अंदर, क्योंकि आपने कहा भी था पहले जब 2017 में यूपी का इलेक्शन जीत के आई थी कि भारतीय जनता पार्टी का सबसे बड़ा उद्देश्य स्वर्णिम काल तभी आएगा जब आप केरल में, बंगाल में आप लोग सरकार बनाएंगे, इस वजह से
नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, यहाँ पर 400 सीट है।
जी।
असम की सीटों की संख्या, तमिलनाडु में हम 20 सीटों पर लड़ रहे हैं और केरल की सीटों की संख्या का योग मिला दो तो 400 भी नहीं होता है, तो यहाँ पर स्वाभाविक रूप से ज्यादा आना बनता है।
घोषणा पत्र में आपने बोला कि आप सोनार बांग्ला की बात करेंगी, हालांकि Mamata Banerjee कहती है कि इस बार खेला होबे, उनको चोट भी लगी हुई है, वो कहती है खेला होबे खेला होबे।
चले, उनको खिला होबे करने दीजिए। मोदी जी ने कहा है विकास हुए, अब बंगाल की जनता तय करेगी कि खेला चाहिए या विकास चाहिए।
सीए का जिक्र भारतीय जनता पार्टी के नेता और आप भी काफी करते हैं, क्या आपको लगता है कि सीए बंगाल के लिए आपका पॉलिटिकल प्लैंक है एक?
नहीं, देखिए, सैद्धांतिक रूप से जो शरणार्थी आए उनको भारत के सभी नेताओं का आजादी के वक्त से एक आश्वासन रहा
जी
कि आपको यहां की नागरिकता देंगे। अब 70 साल से किसी ने ये नहीं करा। भारतीय जनता पार्टी ने 2019 के अपने चुनाव घोषणा पत्र को सीएए को हमने चुनाव घोषणा पत्र में रखा था और 20 में हम कानून लेकर आए। इसको मैं नहीं मानता राजनीतिक दृष्टि से देखना चाहिए, मगर जब आप सीएए का विरोध करते हो तो ऑटोमेटिक चीज पॉलिटिकल हो जाती है। और मैं इतना ही पूछना चाहता हूं, जो पार्टियां विरोध करती हैं, जो शरणार्थी आए हैं उनको नागरिकता मिले, उसमें भला विरोध क्या हो सकता है?
लेकिन एक चीज बड़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि मटुआ समाज को सीए का सबसे ज्यादा फायदा मिलेगा ऐसा आकलन लगाया जा रहा है और करीब करीब 70 सीटों पर इस समुदाय का बड़ा प्रभाव है, इसीलिए इसको कहा जा रहा है ये राजनीतिक स्टंट है। असम में आप लोग थोड़ा चुप हैं, बंगाल में थोड़ा ज्यादा मुखर होकर बोल रहे हैं।
आसाम में भी चुप नहीं है, आसाम में किसी ने विरोध नहीं करा था, वहां की सरकार ने विरोध नहीं किया, यहां की सरकार ने इसका निंदा प्रस्ताव किया था, इसलिए यहां बोलना पड़ रहा है।
महिला वोटों पर आपकी वोट बैंक पर एक नजर है। आपने बोला है कि अगर आपकी सरकार बनेगी तो सरकारी नौकरी में तैतीस परसेंट रिजर्वेशन आप लोग आप लोग देंगे।
जी, हम देने वाले हैं।
क्या आपको लगता है कि जो Mamata Banerjee अपना बंगाल की बेटी का पॉलिटिकल कार्ड खेल रही है उसका जवाब
नहीं नहीं, ऐसी स्थिति, ऐसी बात नहीं है। देखिए, हमने महिलाओं के लिए 33 परसेंट रिजर्वेशन करा है। केजी से पीजी तक की पूरी शिक्षा को हमने फ्री ऑफ कॉस्ट करा है। पूरे बंगाल में सरकारी ट्रांसपोर्टेशन में बंगाल की बेटियों को, माताओं को फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रांसपोर्टेशन की व्यवस्था करी है। आज बंगाल के अंदर जो दारुण गरीबी है उससे कम से कम महिलाओं को एक प्लेटफॉर्म देने की जरूरत है, ऐसा सब लोग फील करते हैं। तो ये प्लेटफॉर्म देने का हमारा एक प्रयास है।
क्या अमित शाह जी, आ, क्योंकि हमने बार बार देखा इस हर रैली के अंदर आप घुसपैठ की भी बहुत ज्यादा बात करते हैं, आप कहते हैं कि घुसपैठ जो है उसको हम रोकेंगे, क्योंकि आप देश के गृह मंत्री भी हैं। विपक्ष की तरफ से आरोप लगता है क्यों पहले घुसपैठ नहीं रुक रही थी, जो अब गृह मंत्री कह रहे हैं कि बंगाल में सरकार बनेगी तो रुक जाएगी।
इसलिए क्योंकि घुसपैठ सिर्फ भारत सरकार से नहीं रुक सकती, एक पूरा इकोसिस्टम होता है। अगर कोई डीएम सरकारी पॉलिसी के तहत घुसपैठ को बढ़ावा देता है तो बीएसएफ नहीं रोक सकती, कोई एसपी डिस्ट्रिक्ट का,
आप कह रहे हैं स्टेट पैट्रोनेज है।
हाँ, तो एक इकोसिस्टम ही टोटल ऐसा बनना चाहिए जो घुसपैठ को रोकने के लिए कटिबद्ध हो, तभी घुसपैठ रुक सकती है। और असम में भाजपा की सरकार बनने के बाद परिणाम अच्छे आए हैं।
मेरा अगला सवाल आपसे यही है कि चुनावों के अंदर जिस तरह की भाषा का इस्तेमाल हो रहा है, Mamata Banerjee ने भी कुछ शब्दों का इस्तेमाल कर रहा, आप क्या कहना चाहते हैं जिसमें दुर्योधन दुशासन जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया गया?
चलिए, वो ममता जी का खुद का निर्णय है, मगर मेरी पार्टी का संस्कार नहीं है।
जी, टिकट बंटवारे के बाद BJP में आ, कुछ नेताओं का हमने देखा कि कई जगह विरोध हुआ, क्या कहना चाहते हैं आप उसके ऊपर?
अमित भाई, स्वाभाविक प्रक्रिया है, जो पार्टी जिंदा होती है वहां आवाज होती है।
क्योंकि आरोप ये लग रहा है क्योंकि आपने टीएमसी से जो लोग आए उनको बहुत सारा टिकटें दिए, इस वजह से ऐसा हो रहा है।
नहीं, उनकी सीटों पर बवाल हुआ ही नहीं है।
ममता जी भी कह रही है कि BJP हमारे गद्दारों के भरोसे काम कर रही है।
चलिए, मैं ममता जी की भाषा नहीं बोल सकता। मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि हमारी आइडियोलॉजी को स्वीकार कर कर जो लोग यहां पर आए हैं उनका स्वागत है और वो यहां पर भाजपा के कार्यकर्ता, भाजपा के नेता नाते ही ट्रीट किए जाएंगे।
अमित जी, भारतीय जनता पार्टी के कई सांसद और केंद्रीय मंत्री भी चुनाव लड़ रहे हैं, इसके पीछे क्या स्ट्रैटेजी है, क्या रणनीति है?
कोई रणनीति नहीं है। एक चुनाव की दृष्टि से यहाँ के यूनिट को लगता है कि उनके चुनाव लड़ने से फायदा है, इसलिए उनको चुनाव लड़ाया गया है।
एक सवाल बार बार खड़ा हो रहा है कि भारतीय जनता पार्टी बंगाल में मुख्यमंत्री किसको बनाएगी, और आप अपनी आपने कई कार्यक्रमों में भी बोला कि भूमिपुत्र होगा, क्या आपको लगता है कि टीएमसी खासतौर पर आप लोगों को बहुत घेर रही है इस विषय के ऊपर?
नहीं, गिरने का कोई सवाल ही नहीं है। हम कई चुनाव मुख्यमंत्री के प्रत्याशी की घोषणा के बगैर जीत चुके हैं। बड़ी बड़ी यूपी जैसी सरकारें बनाई हैं हमने। यहां पर भी बंगाल का ही एक भूमिपुत्र भाजपा सरकार का मुख्यमंत्री होगा।
क्योंकि ममता बनर्जी क्योंकि Mamata Banerjee का और टीएमसी का यही कहना है कि बंगाल की बेटी को आप जिताएंगे या बाहरी लोगों को जिताएंगे, यानी ये आउटसाइडर वर्सेस इनसाइडर की लड़ाई उसको बनाने की कोशिश है।
मगर कोई बाहरी नहीं है, दो सौ चौरानवे के चौरानवे प्रत्याशी यहीं के हैं।
उनका वो कह रही है BJP के कई सारे नेता बाहर से आ गए हैं चुनाव लड़वाने के लिए।
ममता जी किसकी बात कर रही हैं? प्रचार करने के लिए आए हम तो। और मेरी पार्टी ऑल इंडिया पार्टी है, अखिल भारतीय दल है, ममता जी का एक राज्य का दल है। तो जब प्रणब बाबू देश के नेता बने तो बाकी देश के लिए बाहर ही थे क्या? Subhash Babu all India Congress committee के अध्यक्ष चुने गए तो बंगाल के बाहर वो बाहर ही थे क्या? इस प्रकार से देश नहीं चल सकता। कल प्रधानमंत्री जी ने बहुत खूबसूरती से बताया है जनगण मन का भाव कि पंजाब, सिंध, गुजरात, मराठा, द्रविड़, उत्कल, बंग, ये सारा एक ही है। मगर यहां पर जो चुनाव लड़ रहे हैं और जो सरकार में जाने वाले सारे के सारे बंगाल के, स्वाभाविक रूप से मैं यहां चुनाव लड़ ही नहीं सकता क्योंकि मेरा वोट ही नहीं है।
आप कह रहे हैं कि आउटसाइडर।